Hello friends, GK Rajasthan के लाइव क्लासेस में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों एक बार फिर से आज हम लोग computer के प्रैक्टिस सेट को लेकर आपके सामने हैं और ये प्रैक्टिस सेट आपके नए विभिन्न नए प्रश्नों को लेकर शुरू किया गया है। इसमें ऐसे प्रश्नों को लिया गया है जिसमें आपको करंट के कई सारे सवालों के जवाब मिल जाएंगे। जैसे आजकल आप लोग टेलीग्राम का यूज़ बहुत कर रहे हैं। टेलीग्राम एक ऐसा चैनल है या एक ऐसा ऐप है जिसपे आप विभिन्न प्रकार के इंस्टीट्यूट से कनेक्शन हो सकते हैं। तो बिल्कुल आइए प्रश्नों को शुरू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न जो आपके सामने है वो ये दिखाई दे रहा होगा कि जी टू जी का मतलब क्या है। What is the full form of G to G? एक देश की सरकार और दूसरे देश की सरकार के बीच में, एक सरकारी संगठन व दूसरे सरकारी संगठन के बीच में, सरकारी संगठन व नागरिकों के बीच में, या फिर सभी। क्या मतलब है जी टू जी का? देखिए, आप अक्सर देखे होंगे कि हमारे देश की सरकार या हमारे देश के जो प्रधानमंत्री हैं, राष्ट्रपति हैं, गृह मंत्री हैं, ये सभी लोग अलग-अलग देशों में जाते हैं और वहाँ के प्रधानमंत्री या अपने विपक्ष के पार्टी से बातचीत या किसी स्पेशल टॉपिक पे कन्वर्सेशन करते हैं और फिर आपका मीटिंग वहीं पे समाप्त होती है। तो कभी जब ऐसा हो कि कई देशों की सरकार के बीच में कनेक्शन हो तो उसको हम लोग जी टू जी कहते हैं। यानी कि जी फॉर होता है गवर्नमेंट। क्या होता है? गवर्नमेंट। तो गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट क्या हो गया? सरकार और सरकार के बीच में। अब सरकार और सरकार कौन सी होगी? किसी एक देश की सरकार और दूसरे देश की सरकार के बीच में होने वाला नेटवर्क क्या कहलाता है? जी टू जी कहलाता है। क्लियर हो गया? क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के लिए सही जवाब है ऑप्शन ए। क्लियर हो गया सभी लोगों को? बिल्कुल सही। आप बिल्कुल बिल्कुल आप सभी लोग कुछ लोग क्वेश्चन के सही जवाब दे रहे थे जिनको जानकारी थी। अब आ गया आपका टेलीग्राम। टेलीग्राम आजकल एक बहुत प्रचलित ऐप है। ये एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। क्यों? क्योंकि ये एक ऐसा ऐप है जो हमारी ज़रूरतों के हिसाब से निर्माण किया गया है और इस एप्लीकेशन के माध्यम से हम कई सारे चैनल से, कई सारी संस्थाओं से डायरेक्टली कनेक्ट हो सकते हैं और कोई भी इंफॉर्मेशन हमारे तक डायरेक्टली पहुंच सकती है। टेलीग्राम के जन्मदाता कौन है? ऑप्शन है आपके पास जैन काउन या ब्रायन एक्टन, निकोलोई या Pavel Durov, Jack Dorsey, Mark Zuckerberg. बताइए टेलीग्राम ऐप के जन्मदाता कौन है? क्वेश्चन नंबर टू के लिए सही जवाब दीजिएगा, क्या होगा? टेलीग्राम के जन्मदाता कौन है?
चलिए, कोई परेशान होने की बात नहीं है। टेलीग्राम जो ये ऐप है ये 2014 में निर्माण किया गया। इस ऐप का भी खोज या इस ऐप को इन्वेंट किया गया 2014 में। और इसको निर्माण करने वाले या इसके जन्मदाता कौन है? तो निकोलाई या निकोलाई और पावेल ड्राउ, ये दो भाई थे, इन्होंने मिलकर टेलीग्राम ऐप का आविष्कार किया। ठीक है, क्लियर हो गया सभी को। टेलीग्राम एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, सॉफ्टवेयर है बिल्कुल। और सॉफ्टवेयर के अंदर किस प्रकार का सॉफ्टवेयर है? तो आप कहेंगे एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। क्वेश्चन नंबर थर्ड में कह रहा है कि माउस में तीन बटन होते हैं, ट्रू है या फॉल्स है? माउस में कितने बटन होते हैं? तीन बटन होते हैं। ये सत्य कथन है या असत्य है? चलिए जल्दी से बताइए, माउस का आविष्कार किसके द्वारा किया गया? माउस की एक संरचना हम तब तक बनाते हैं जब तक आप लोग इस प्रश्न का जवाब कमेंट करेंगे। ये माउस एक संरचना ऐसी होती है क्योंकि ये चूहे की तरह की संरचना है, एक इसकी पूंछ है और आगे इस, इसका मुंह पतला सा दिखाई दे रहा है गोल। तो माउस की संरचना कुछ इस तरीके से होती थी, इसलिए इसका नाम रखा गया माउस। और यह एक प्रकार की क्या है, इनपुट डिवाइस है। माउस का आविष्कार किसके द्वारा किया गया? तो माउस का आविष्कार करने वाले व्यक्ति हैं डगलस, क्या कौन है? डगलस एंगलबोर्ट। डगलस एंगलबोर्ट द्वारा माउस का आविष्कार किया गया। बिल्कुल, माउस में कितनी बटन होती हैं? तो आप कहेंगे माउस में जनरली दो बटन होती हैं। कौन सी? एक आपकी लेफ्ट बटन और एक आपकी राइट बटन। ये जो सर्कल दिखाई दे रहा है ये आपका बटन नहीं है, ये आपकी स्क्रॉल व्हील है। क्या है स्क्रॉल व्हील? इसका प्रयोग क्यों किया जाता है? पेज को अप एंड डाउन करने के लिए। पेज को ऊपर नीचे ले जाना होगा तो आप स्क्रॉल व्हील का प्रयोग करेंगे। लेफ्ट क्लिक के माध्यम से आप किसी भी फाइल को सेलेक्ट कर सकते हैं प्लस ओपन कर सकते हैं। राइट क्लिक के माध्यम से आप किसी भी फाइल में या किसी डॉक्यूमेंट में जितने भी ऑप्शंस या जितने भी मेन्यू आपको दिखने हैं वो सभी आपको देखना है, तो आप राइट क्लिक का प्रयोग करेंगे। प्लस ये एरिया आपका रेस्ट एरिया होता है, यहाँ पे आप अपने हाथों को रेस्ट देने के लिए सपोर्ट ले सकते हैं। तो ये क्लियर हो गया कि माउस में तीन बटन होते हैं, तो आप कहेंगे नहीं, माउस में दो बटन होते हैं और एक स्क्रॉल व्हील होता है। क्लियर हो गया सभी को। माउस के माध्यम से हम अपने डेटा को computer में इनपुट करते हैं या हम अपने कमांड जो हमें देना है computer को उसको हम अपने माउस के माध्यम से computer में डालते हैं, इसलिए mouse is an input device.
चलिए next question number four, P to P क्या है? अभी आपने देखा जी टू जी, अब आ गया पी टू पी क्या है। पी टू पी क्या है, फुल फॉर्म बताइए पहले। Peer to peer, post to post, point to point या नन ऑफ these. इन चारों में से सही ऑप्शन क्या होगा फॉर पी टू पी? देखिए, एक computer जिसमें इंटरनेट कनेक्शन है, उस computer का दूसरे किसी computer से कनेक्शन ही आपका कहलाता है पी टू पी कनेक्शन। यानी दो कनेक्शन जो एक छोर से दूसरी छोर तक जुड़े होंगे, उन दो computer के बीच में जो नेटवर्क होता है उसको हम लोग कहते हैं पी टू पी। और इसका फुल फॉर्म जो सही है वो है पीयर टू पीयर। क्लियर हो गया? ये आपकी कॉमर्शियल लैंग्वेज है, लेकिन कई बार computer के प्रश्नों में पूछा गया है, इसलिए हम आपके सामने लाए। एक हो गया आपका जी टू जी यानी गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट, एक हो गया पी टू पी, दूसरा हो जाएगा B to B, B to C. ये सभी हम लोग एक एक करके क्लियर करेंगे। Business to business, business to customer, ये होता है पी टू पी। चलिए नेक्स्ट है उमंग ऐप। ये ऐप क्या है? तेरह भाषाओं में प्रयोग किया जाता है। क्वेश्चन आपसे जो पूछ रहा है वो ये है कि ये उमंग जो एप्लीकेशन है ये कितनी भाषाओं में प्रयोग किया जाता है? तेरह भाषाओं में प्रयोग किया जाता है। ये कथन सत्य है या असत्य है? उमंग ऐप एक ऐसा ऐप है जो कि मोबाइल गवर्नेंस की सुविधा के लिए निर्माण किया गया है। किसके लिए? मोबाइल गवर्नेंस की सुविधा के लिए निर्माण किया जाने वाला एक केंद्र सरकार का ऐप है। और इसको निर्माण किसने किया है? Electronics, electronics and information communication, information communication ministry, इसके द्वारा इस ऐप का निर्माण किया गया है। और यह ऐप बिल्कुल तेरह भाषाओं में प्रयोग की जाती है। और इस ऐप के माध्यम से आप किस चीज़ में मदद ले सकते हैं? मोबाइल गवर्नेंस, यानी सरकारी क्षेत्र में क्या चीज़ें हो रही हैं उसकी मदद, उसकी जानकारी आपको इस ऐप के माध्यम से मिल सकती है। कौन सा नया ऐप योजना आ रही है, उसके अंदर क्या फायदे हैं, क्या नुकसान है, उसके बारे में आपको जानकारी लेनी हो तो आप इस ऐप का मदद ले सकते हैं। चलिए next question number six, G I F का फुल फॉर्म बताइए। What is the full form of G I F? आजकल आप लोग बहुत देखते हैं जी I F. Ji I F क्या है? एक तरीके का वीडियो ही होता है, बट इसकी जो कैपेसिटी होती है या इसकी जो हम स्टोरेज होती है वो बहुत कम होती है। एक छोटा सा वीडियो क्लिप आप कह सकते हो। क्या होता है, जी I F कहते हो। आपने देखा होगा आजकल हर एक किसी भी नया जो आता है चुटकुला वगैरह या कोई नए ओकेजन आया तो कई तरीके के जी I F बनते हैं। उस जी I F में क्या होगा, एक छोटा सा 10 से 15 सेकंड का एक क्लिप आपको दिखाई देगा और इस क्लिप में आपको कोई मूवमेंट छोटी मोटी दिखाई देती है और एक तरीके से जैसे चुटकुले वगैरह पेश किए जाते थे कम समय में आपको आनंद प्रोवाइड एंटरटेनमेंट के लिए, उसी तरीके से एक कम समय में एंटरटेनमेंट के लिए एक छोटी वीडियो क्लिप है जिसको हम लोग जी I F कहते हैं। और जी I F का फुल फॉर्म क्या है? Ground image font, gift image file, graphical interchange format या नन ऑफ this. G I F का फुल फॉर्म क्या होगा? जी से क्या होगा? ग्राफिकल होगा, बिल्कुल सही। क्यों? क्योंकि ग्राफिक्स का प्रयोग किया जाता है इसके निर्माण के लिए, ग्राफिक्स का प्रयोग किया जाता है तो ग्राफिकल इंटरचेंज फॉर्मेट, यानी इस प्रश्न का सही जवाब जो है वो है ऑप्शन नंबर सी। चलिए एक बार थोड़ा सा कमेंट देखेंगे, तब तक जल्दी से आप लोग इसको नोट कर लीजिएगा। हम तब हम तब तक जो है आपके कमेंट्स को देख रहे हैं। बिल्कुल सही जवाब आप लोग सभी लोग सही पकड़ रहे हैं। जी I F के बारे में बहुत सारे लोगों को जानकारी है क्योंकि यह जो है ये फॉर्मेट आप सभी लोग आजकल बहुत प्रयोग कर रहे हैं। व्हाट्सअप या कोई भी छोटे मोटे ऐप यूज़ करो, कोई सोशल नेटवर्किंग साइट यूज़ करो, तो वहाँ पे आपको जी I F भेजने के लिए ऑप्शन दिया गया होता है। या जैसे आपके फ़ोन में स्टिकर्स होते हैं जो आप लोग सेंड करते हो, उस स्टिकर्स के साथ आपको छोटे वीडियोस जो दिखाई देते हैं उसी को हम लोग कहते हैं जी I F. ठीक है, तो graphical interchange format. Question number seven की तरफ चलते हैं। ध्यान से देखिए, इस क्वेश्चन को पढ़िए। आपको पता है कि अपने computer से किसी अन्य computer पे फाइल को कॉपी करना क्या कहलाता है। दो तरीके से आप कॉपी कर सकते हैं। एक तो आप कॉपी कर सकते हैं, किसी को फाइल भेज सकते हैं, फाइल भेज दी। और एक तरीका होता है कि आप इंटरनेट से कोई चीज़ें डाउनलोड करते हैं। जब इंटरनेट के माध्यम से आप कोई चीज़ों को रिसीव करते हैं तो वहाँ पे आपका दो वर्ड प्रयोग होता है। एक जगह प्रयोग होता है डाउनलोडिंग और एक जगह प्रयोग होता है उसको हम कहेंगे uploading. What is downloading and uploading? क्या डिफरेंस है डाउनलोडिंग और अपलोडिंग में? क्या computer से किसी अन्य computer में फाइल को डालना डाउनलोडिंग कहलाएगा?
बिल्कुल डाउनलोडिंग कहलाएगा, ये ऑप्शन आपका सही है। अगर आप कहोगे कि जनरली तो हम लोग यही कहते हैं कि हमने अपने मोबाइल में गाना डाउनलोड किया, ये आपका वर्ड गलत है, क्योंकि आप अपने मोबाइल में गाना इंटरनेट के माध्यम से करते हो, लेते हो, तो इंटरनेट से चीजें जो प्राप्त कर रहे हो वो आपकी अपलोडिंग होती है। वो आपके मोबाइल में पहली बार आई और इंटरनेट से आई, इसलिए उसको अपलोडिंग कहा जाएगा। लेकिन जब फाइल ट्रांसफर करते हो, चाहे वो आपके बगल का computer हो या कहीं अन्य जगह से computer हो, वो जो चीज फाइल आप शेयर कर रहे हो वो कहलाती है डाउनलोडिंग। क्लियर हो गया? इंटरनेट वाली चीजें अपलोडिंग कहलाती हैं और फाइल ट्रांसफर आपका डाउनलोडिंग कहलाता है। तो ये बिल्कुल सही है, सातवें का option A is correct answer. आज थोड़ी सी कंफ्यूजन दूर हो गई होगी डाउनलोडिंग और अपलोडिंग के संबंध में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर एट। किसी वेबसाइट के अंदर विभिन्न पेज क्या कहलाते हैं? एक वेबसाइट जो होती है वो वेबसाइट कई विभिन्न प्रकार के पेजों को लेकर बनाई जाती है। वेबसाइट की डिफिनीशन ही ये होती है कि विभिन्न प्रकार के वेब पेजों का समूह वेबसाइट कहलाता है। अब आपसे यही पूछा कि वेबसाइट के अंदर दिखने वाले अलग-अलग पेज क्या कहलाएंगे। जैसे एग्जाम्पल समझिएगा कि क्वेश्चन है, आपकी वेबसाइट है डब्ल्यू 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 डॉट, मान लीजिए डब्ल्यू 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 डॉट सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम। मान लीजिए हमने ये जनरल वेबसाइट है सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम, जनरली सब लोग इसको यूज करते हैं, तो इसके माध्यम से हम आपको समझाएंगे। यह एक वेबसाइट है जिसका नाम है डब्ल्यू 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 डॉट सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम और जैसे ही आपने computer में इंटर किया, computer प्रोसेस करने के बाद आपको रिजल्ट देता है। और वो रिजल्ट कैसा होता है, रिजल्ट में आपको सबसे कॉर्नर में दिखाई देगा रिजल्ट, फिर आपको दिखाई देगा एडमिट कार्ड, फिर आपको दिखाई देगा नोटिफिकेशन, फिर आपको यहाँ पे ऑप्शन, यहाँ ऑप्शन, मतलब कई सारे ऑप्शन। फिर आपको रिजल्ट के अंदर किसी ऑप्शन पे क्लिक करना है। रिजल्ट के अंदर इतने सारे लिंक दिए हैं, आपको ये रिजल्ट चेक करना है, तो आपने इस पे डबल क्लिक किया और एक नया पेज ओपन होगा। फिर आपने उस पर क्लिक किया तो एक नया पेज ओपन होगा। तो कई सारे पेज आपको दिखाई दे रहे हैं सिर्फ और सिर्फ इस वेबसाइट के अंदर। और इस वेबसाइट के अंदर जो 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 सारे पेज दिखाई देंगे वो आपके क्या कहलाएंगे, विभिन्न पेज आपके कहलाएंगे क्या, वेब पेज। अब एक क्वेश्चन यहीं पे और बनता है कि वेबसाइट खोलने पर दिखाई देने वाला पहला पेज क्या कहलाता है। ये फर्स्ट पेज हमेशा याद रखिएगा क्या कहलाता है, होम पेज। क्या कहलाता है, होम पेज। क्लियर हो गया सभी को कि वेबसाइट खोलने पर दिखाई देने वाला पहला पेज क्या कहलाता है, होम पेज, और उसके अंतर्गत सभी पेजेस को हम कहते हैं वेब पेज।
चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन, किसी व्यक्ति का नाम नंबर पता क्या है? किसी व्यक्ति का नाम नंबर पता क्या कहलाएगा? फाइल कहलाएगा, फोल्डर कहलाएगा, रिकॉर्ड कहलाएगा या डेटा कहलाएगा? बताइए। किसी व्यक्ति के बारे में आपको कई सारी डिटेल्स दे रहे हैं, तो नाम है, नंबर है, पता है, इसको हम क्या कहेंगे कि क्या है ये? ना फाइल है, फोल्डर है, रिकॉर्ड है, डेटा है। जल्दी से एक बार कमेंट करिए क्वेश्चन नंबर नाइन के लिए ए बी सी डी में से कौन सा ऑप्शन आप सभी को सही लग रहा है। चलिए, बहुत सारे लोग कह रहे हैं ऑप्शन सी, कुछ लोग कह रहे हैं ऑप्शन डी और कुछ लोग कह रहे हैं ऑप्शन ए। मतलब तीन ऑप्शन में अभी कंफ्यूजन है, बी ऑप्शन वाले कोई नहीं है। चलिए कम से कम एक ऑप्शन तो आप लोग छांटे, इतना काम तो किए आप लोग कि आपको एक ऑप्शन तो नहीं क्लियर हो गया कि ये तो नहीं ही होगा। चलिए कोई बात नहीं, फाइल, रिकॉर्डर और डेटा में से हम आपको क्लियर कर देते हैं कि क्या-क्या होता है। जब आप किसी व्यक्ति की पर्टिकुलर डिटेल डालते हैं तो एक एक डिटेल नाम होगा तो वो क्या है, डेटा है। नाम है, डेटा है। नंबर क्या है, डेटा है। पता क्या है, डेटा है। लेकिन यहाँ पे इन तीनों की एक साथ बात कर रहा है, किसी व्यक्ति का नाम, नंबर, पता क्या है, तो यह इस व्यक्ति का क्या है, रिकॉर्ड है। क्या है, रिकॉर्ड है। अगर कहता किसी व्यक्ति का नाम क्या है तो आप कहेंगे डेटा है। किसी व्यक्ति का नंबर क्या है तो आप कहेंगे डेटा है। लेकिन जब कई सारे डेटा आप एक साथ एक जगह रखे हो तो उसको आप कहोगे क्या है, यह उस व्यक्ति का रिकॉर्ड है। और जब इस व्यक्ति के बारे में और भी सभी कंप्लीट इंफॉर्मेशन आप एक जगह पर रखते हो तो जिस चीज के अंदर रखते हो वो चीज आपकी क्या कहलाती है, फाइल कहलाती है। इसी को हम लोग क्या कहते हैं कि ये फाइल नेम अलग-अलग होती है। जैसे मान लीजिए व्यक्ति का नाम है राम। अब राम क्या है, फाइल का नाम है। राम क्या है, एक व्यक्ति है जिसकी फाइल का नाम हमने रखा नाम, सॉरी राम, और राम के बारे में जो भी कुछ हमारे पास है वो है राम का रिकॉर्ड, और रिकॉर्ड के अंदर विभिन्न प्रकार के डेटा आपको दिखाई देंगे। क्लियर हो गया सभी को? क्वेश्चन नाइन के लिए सही जवाब आपका हो जाएगा क्या, option C. Question number nine के लिए option C is correct answer. Clear हो गया सभी को? फाइल, रिकॉर्ड, डेटा के बारे में अभी कंफ्यूजन नहीं होगी।
अगर होगी भी तो भी कोई परेशानी की बात नहीं है, अगर कंफ्यूजन होगी भी तो भी आप लोग परेशान न होइएगा। आगे हम लोग बार-बार डिस्कस करेंगे इन सभी टॉपिक्स को। देखो computer के कुछ लिमिटेड पॉइंट हैं, क्योंकि computer एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें सिर्फ और सिर्फ आपको फैक्ट जानने हैं। ऐसा कुछ नहीं है कि आपको क्वेश्चन कुछ और देगा और घुमा के पूछ लेगा कुछ और। क्वेश्चन पूछने का तरीका बदल सकता है, लेकिन रिकॉर्ड तो हमेशा रिकॉर्ड ही रहेगा। तो इसलिए आप बिल्कुल परेशान ना होना कि हमें नहीं समझ में आया या हमें कुछ दिक्कत हुई। हम लोग आगे फिर किसी प्रश्न में ये जब आएंगे वर्ड तो हम लोग फिर क्लियर करेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेन, वायरस क्या है? अब आप बता दोगे कि व्हाट इज वायरस। चलिए सॉफ्टवेयर है, हार्डवेयर है, हैकर है या एक फाइल है। वायरस क्या है भाई? वायरस थ्री इडियट के वायरस नहीं है ये, ये एक वायरस है जो आपके computer में आता है या आपके स्मार्टफोन में आता है और सब कुछ उड़ा ले जाता है। करते हैं आप लोग देखे होंगे कई बार मैसेज आता है धमाका, आपको मिला एक लाख का लकी ड्रॉ। आप सोचते हैं चलो खोलते हैं और देखते हैं क्या मिलने वाला है, कौन सा हमारा क्या जाएगा, एक तो क्लिक ही तो करना है। बहुत कुछ जाता है, जैसे ही क्लिक करोगे तो किसी तीसरे व्यक्ति की नज़र आपके computer पर हो जाएगी और उस समय आपके computer में कोई व्यक्ति कुछ भी कर आके कर सकता है। इसलिए कहा जाता है कि बेवजह की लिंक को ओपन न किया जाए, क्योंकि वह एक प्रकार का वायरस होता है। और इसको आप लोग कह रहे हैं ऑप्शन सी, कुछ लोग कह रहे हैं ऑप्शन सी रॉन्ग होगा, क्योंकि हैकर क्या है अभी हम जानेंगे। फिलहाल ये जानिए कि वायरस भी एक प्रकार का सॉफ्टवेयर होता है जो आपके computer में आता है और उस computer के अंदर सेव किए गए डेटा को नुकसान पहुंचाता है, करप्ट कर देता है, डिलीट कर देता है या फिर चुरा सकता है। आजकल एक से एक पढ़ाई हो गई है भाई। अभी आप आप पढ़ रहे हो कि कैसे हम एग्जाम क्रैक करें, कुछ लोग इसलिए पढ़ रहे हैं कि कैसे हम अपनी चोरी करने का तरीका और अधिक विकसित कर लें। तो जब चोरी करने के लिए आप इंटरनेट का प्रयोग करोगे तो एक होता है चोर जो आपके बाहर छोटी-छोटी चीज़ों को चुराता है, लेकिन जो चोर ऑनलाइन इंटरनेट के माध्यम से चोरी करता है उसको आप कहते हो हैकर। क्या कहते हैं? मोबाइल हैक हो गई, अकाउंट हैक हो गया, हैक करने वाले व्यक्ति को कहा जाता है हैकर। और वायरस एक प्रकार का सॉफ्टवेयर है। कैसा सॉफ्टवेयर है? सिस्टम होगा? बिल्कुल नहीं। सिस्टम मतलब बेसिक, कंपलसरी। तो वायरस बिल्कुल भी कंपलसरी नहीं है, एप्लीकेशन भी बिल्कुल नहीं है। यह एक सॉफ्टवेयर है, इसमें विभिन्न प्रकार के प्रोग्राम होते हैं, लेकिन यह computer के लिए हानिकारक सॉफ्टवेयर कहा जा सकता है। तो अब इस प्रश्न के लिए जो सही आंसर दिया आपने वो कह रहे हैं टेन का ए। बिल्कुल आप सभी लोग इंटेलिजेंट हो, जो भी कुछ कह रहे हैं दस का ए, वो सभी लोग सही हैं।
बाकी लोग अपनी इंफॉर्मेशन यहाँ से गेन कर लें कि वायरस अब आगे कभी भी पूछेगा तो virus is a software. Virus कई प्रकार के होते हैं और वायरस का काम ही होता है आपको नुकसान पहुंचाना। शरीर में वायरस आ जाए तो नुकसान पहुंचाए, computer में वायरस आ जाए तो नुकसान पहुंचाए, यानी कहीं भी वायरस दिखेगा तो कुछ ना कुछ हानि ही होगी। आजकल तो कोरोना आ गया, कोरोना आ गया भाई, कोरोना से वजह से कितने सारे एप्लीकेशंस बंद हो गए, कितने सारे लोगों की जिंदगी रुक गई, टिकटॉक बंद हो गया, बहुत सारे लोग जिंदगी रुक गई। तो देखो वायरस आया, नुकसान पहुंचाया, इसके साथ ही साथ कई सारे नुकसान हमारे पर्सनल लाइफ में भी हो गए। एक तो हमें मेंटली डिस्टर्ब कर दिया ये वायरस, मेंटली ऐसे डिस्टर्ब कर दिया कि हम लगातार परेशान होते हैं कि कैसे हम अपने आप को सेफ रखें। मेंटली डिस्टर्ब हो गए, फिजिकली डिस्टर्ब हो गए, क्योंकि जो काम आप पहले फ्री होके कर सकते थे वो अब नहीं कर पा रहे हो। कोई बात नहीं, परेशान ना होना, ज़्यादा दिल के पर मत लेना, अभी जल्दी ही सब खत्म होने वाला है। आने वाले हमारे मोदी जी और कहेंगे लो धमाका आया और लो कोरोना वायरस की वैक्सीन बना दी हमने। तो बिल्कुल ये सब एक फालतू की चीज़ें हैं। अगर आप बस और हमेशा की तरह एक सेफ्टी, अपना सुरक्षा, अपनी स्वास्थ्य पे ध्यान दीजिए तो कोई भी वायरस आपको छू नहीं सकता है, ठीक है। तो बिल्कुल परेशान ना होइए। तो वायरस एक खतरनाक सॉफ्टवेयर है, उसी प्रकार से वायरस हमारी ज़िंदगी का भी एक भाग है, लेकिन हमारे लिए खतरनाक है। तो वायरस क्लियर हो गया। अब यहाँ पे 10 क्वेश्चन आज की आपके क्लास के पूरे हो गए। I hope आपको क्लास अच्छी लग रही होगी। और अब हम लोग आगे की क्लास में थ्योरी लेकर आने वाले हैं। तो जो भी लोग आपके नोन में ऐसे हों जिनको लगता हो कि computer के बारे में हमें जानकारी चाहिए या हमको computer का कोई एग्ज़ाम पास करना है, तो आप सभी लोग अलर्ट हो जाइए, सभी को इन्फॉर्मेशन पहुंचा दीजिए कि आने वाले नेक्स्ट लेक्चर आपके computer के थ्योरी पे बेस्ड होंगे, तो बहुत सारी मज़ा आएगी। और ये एक अच्छी चीज़ है कि हम आपको जो भी लेक्चर प्रोवाइड करेंगे वो पूरी की पूरी तरीके से डिजिटल फॉर्मेट में होगा, यानी सभी प्रकार के जो भी डिवाइस या जो भी कुछ हम आपको दिखाएंगे, हम सब आपको डिजिटली पूरा इमेज के माध्यम से दिखाएंगे। तो चलिए, तब तक के लिए धन्यवाद। आप ऐसे ही क्लास लेते रहिए, बढ़ते रहिए आगे, और आने वाले एग्जाम आपके भगवान करे जल्दी से क्रैक हो जाए। तो चलिए, ऑल द बेस्ट.